दोस्तों, अगर ये केस उल्टा हो जाए, यानी कि एक ऐसा पर्सन जिसे दूर के ऑब्जेक्ट्स तो क्लियर दिख रहे हैं बट पास के ऑब्जेक्ट ब्लर्ड दिख रहे हैं, तो क्या होगा? तो स्टूडेंट्स, हमें जानते हैं कि ऐसे डिफेक्ट को हम बोलते हैं HYPERMETROPIA या फिर फार साइटेडनेस। अब स्टूडेंट्स, ये जो HYPERMETROPIA आई होती है ये नॉर्मल आई से कैसे डिफरेंट होती है, आइए देखते हैं। स्टूडेंट्स, जैसे कि हमें जानते हैं कि हम एक आई को नॉर्मल तभी बोलते हैं जब उसका नियर पॉइंट 25 सेंटीमीटर हो और फार पॉइंट इंफिनिटी। अब दोस्तों, इन दोनों पॉइंट्स की पोजीशन या फिर किसी एक पॉइंट की पोजीशन अगर चेंज होती है तो हम कहते हैं कि उस आई में कुछ ना कुछ डिफेक्ट है। अब हमने प्रीवियस लेक्चर में स्टडी किया कि अगर फार पॉइंट की पोजीशन चेंज होती है तो हमारी आई में मायोपिया डिफेक्ट आ जाता है। बट अगर दोस्तों ये जो नियर पॉइंट है इसकी पोजीशन चेंज हो जाए, यानी कि ये मेरी आई से दूर चला जाए, लेट्स से एन डैश पॉइंट पर, तो ऐसी आई में एक डिफेक्ट आ जाएगा जिसे हम बोलते हैं HYPERMETROPIA। और यहां से साफ दिखाई दे रहा है कि हम दूर के ऑब्जेक्ट्स तो क्लियर देख पाएंगे बिकॉज फार पॉइंट तो चेंज नहीं हुआ, नियर पॉइंट मुझसे दूर चला गया, यानी कि अब मैं पास के ऑब्जेक्ट्स को क्लियर नहीं देख पाऊंगा। अब जो मेरी विजन की रेंज है वो हो चुकी है इंफिनिटी से एन डैश तक, और पहले क्या था, इंफिनिटी से 25 सेंटीमीटर तक। अब देखते हैं ये जो डिफेक्ट है ये होता क्यों है। तो देखिए, सबसे पहला रीजन ये होता है कि हमारी आई में जो लेंस लगा है ये थिन हो जाता है। अब थिन लेंस का क्या मतलब है, लो पावर। आइए अब इसे रे डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। देखते हैं कि अगर हम एक HYPERMETROPIA आई के सामने एक ऐसा ऑब्जेक्ट रखें जो पास में रखा गया है तो क्यों हम उसे क्लियर नहीं देख पाते। देखते हैं स्टूडेंट, जैसे कि हमें जानते हैं कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट हमारे पास रखा होता है तो हम उससे निकलने वाली लाइट रेस को पैरेलल कंसीडर नहीं करते, उससे तो हर एक डायरेक्शन में लाइट रेस निकलती है। तो चलिए कोई दो लाइट रेस हम कंसीडर कर लेते हैं। अब ये दोनों लाइट रेस जब हमारे आई के लेंस पर स्ट्राइक करेंगी तो क्या होगा? हमें जानते हैं ना कि हमारी आई का जो लेंस है वो कॉन्वेक्स लेंस है, कन्वर्जिंग लेंस है, वो सभी लाइट रेस को रेटिना पर मिलाने की कोशिश करता है। बट रुकिए, यहां पर जो अब ये लेंस है ये तो थिन है, इसकी पावर कम है, यानी कि ये इन लाइट रेस को कम कन्वर्ज करेगा, इसे टाइम लगेगा इनको कन्वर्ज करने में, इसी वजह से लाइट रेस मिलेंगी तो सही बट रेटिना पर जाकर नहीं, उससे पीछे जाकर मिलेंगी, और ये तो हम नहीं चाहते। रेटिना पर जब ये लाइट रेस मिलेंगी तभी तो मैं इस ऑब्जेक्ट को देख पाऊंगा, एंड दैट्स द रीजन कि हम पास में रखे हुए ऑब्जेक्ट्स को क्लियरली नहीं देख सकते। बट स्टूडेंट्स, एक और रीजन भी है जिस वजह से ये डिफेक्ट हमें होता है, वो ये कि अगर हमारी आई में जो लेंस है वो तो बिल्कुल नॉर्मल आई जैसा है, बट हमारी आई बॉल की जो शेप है वो अगर छोटी हो जाए तब भी ये HYPERMETROPIA का डिफेक्ट हो जाता है। कैसे देखते हैं स्टूडेंट्स, अगेन मैंने यहाँ पर एक आई कंसीडर की है, इसका लेंस तो बिल्कुल देखिए नॉर्मल आई जैसा है, बस इस आई बॉल का जो साइज है वो छोटा कर दिया है मैंने। तो चलिए अगेन हम इस आई के सामने एक ऑब्जेक्ट रखते हैं, दोबारा से इस ऑब्जेक्ट से हम दो लाइट रेस को कंसीडर करते हैं। अब यहाँ पर ये जो आई लेंस है वो तो नॉर्मल आई की तरह ही काम करेगा, वो इन लाइट रेस को रेटिना पर मिलाने की कोशिश करेगा, बट स्टूडेंट्स इस आई लेंस को ये थोड़ी ना पता है कि ये जो रेटिना है ये अपनी पोजीशन से हटकर आगे आ चुका है। दैट्स द रीजन अगेन ये लाइट रेस रेटिना के पीछे जाकर मीट करेंगी और दोबारा से हमें इस ऑब्जेक्ट की इमेज नहीं दिखेगी, ब्लर्ड दिखेगी। तो देखा दोस्तों, ये दो रीजन है जिसकी वजह से हमारी आई जो है पास के ऑब्जेक्ट्स को नहीं देख पाती, हाँ दूर के ऑब्जेक्ट्स को क्लियर दिखते हैं। अब बात आती है कि ऐसे डिफेक्ट को ठीक कैसे किया जाए। हमने प्रीवियस लेक्चर में तो देखा था कि मायोपिया आई को तो हम कनकेव लेंस की हेल्प से ठीक कर सकते हैं। आइए देखते हैं यहां पर भी कनकेव लेंस का एक बार यूज करके देखते हैं। चलिए सबसे पहले केस जहां पर आई लेंस हमारा थिन हो गया था, यहां पर अगर मैं एक एक्सटर्नल लेंस यूज करूं जो कि है कनकेव लेंस, तो क्या होगा स्टूडेंट्स देखिए, इस ऑब्जेक्ट से दो लाइट रेस निकल रही थी, वो पहले से डाइवर्जेंट थी। अब कनकेव लेंस तो वैसे ही डाइवर्जिंग लेंस होता है, ये तो लाइट रेस को और भी ज्यादा डाइवर्ज करेगा, यानी कि हमारे आई लेंस को तो और भी ज्यादा टाइम लगेगा इन्हें कन्वर्ज करने के लिए, मतलब ये लाइट रेस और दूर जाकर मीट करेंगी, रेटिना पर तो बिल्कुल भी नहीं मिलेंगी। इसका मतलब यह है कि इस लेंस की हेल्प से हम इस डिफेक्ट को ठीक तो नहीं कर सकते।
और सिमिलरली सेकंड केस में भी दोस्तों इस ऑब्जेक्ट से दो लाइट रेस निकल रही हैं, वो पहले कनकेव लेंस पर जब स्ट्राइक होंगी तो वो और डाइवर्ज हो जाएंगी, और ये डाइवर्जेंट रेस जब हमारी आई लेंस पर स्ट्राइक करेंगी तो ये लेंस तो बिल्कुल नॉर्मल है, ये नहीं कन्वर्ज करवाने की कोशिश करेगा, बट दोस्तों ये जो रेटिना है ये तो पास आ चुका है, दैट्स द रीजन कि ये फिर से लाइट रेस पीछे ही जाकर मीट करेंगी और हम इस ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाएंगे, यानी कि कनकेव लेंस का यूज तो नहीं कर सकते। तो फिर क्या करें, कन्वेक्स लेंस का यूज करके देखें। चलिए देखते हैं। सबसे पहले केस में अगर मैं कन्वेक्स लेंस का यूज करूं तो देखिए ये जो दो लाइट रेज हैं हमारे ऑब्जेक्ट से निकल रही हैं, उसे पहले जो हमारा एक्सटर्नल कन्वेक्स लेंस है वो उसे कन्वर्ज करेगा, बिकॉज एक कन्वर्जिंग लेंस है। चलिए अब ये जो लाइट रेज कन्वर्ज हुई हैं ये हमारे अब आई लेंस पर स्ट्राइक होंगी, आई लेंस इसे दोबारा से कन्वर्ज करेगा। यही तो दोस्तों हम चाहते हैं। पहले जो लाइट रेज है वो कम कन्वर्ज हो रही थी, पावर कम थी ना हमारे आई लेंस की। अब क्या हो रहा है, दोनों लेंस, एक्सटर्नल लेंस और हमारे आई का लेंस, दोनों मिलकर लाइट रेज को कन्वर्ज करवा रहे हैं। इसी वजह से जो लाइट रेज है वो अब रेटिना पर जाकर मिल जाएंगी और हमें अब इस ऑब्जेक्ट की इमेज क्लियरली दिखेगी। सिमिलरली सेकंड केस में भी अगर हम कॉन्वेक्स लेंस का यूज करें तो लाइट रेज पहले कॉन्वेक्स लेंस की हेल्प से कन्वर्ज होगी, फिर हमारा आई लेंस उसे दोबारा से कन्वर्ज करेगा। इसी वजह से लाइट रेज जल्दी कन्वर्ज होकर रेटिना पर मीट करेंगी और दोबारा से हमें इस ऑब्जेक्ट की इमेज क्लियर दिखेगी। तो यहां से हमें पता लगा कि HYPERMETROPIA डिफेक्ट को हम कॉन्वेक्स लेंस की हेल्प से ठीक कर सकते हैं। और दोस्तों अब आप समझ चुके हैं कि जो मेरा बेस्ट फ्रेंड राहुल था, जिसे दूर के ऑब्जेक्ट्स तो क्लियर दिखते थे बट पास के ऑब्जेक्ट ब्लर्ड, उसे डॉक्टर ने जो स्पेक्टिकल्स लगाया था उसके स्पेक्टिकल्स में जो लेंस था वो था कॉन्वेक्स लेंस। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट लेक्चर में हम थर्ड डिफेक्ट के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, दैट इज PRESBYOPIA।